वाईगूर जी का खाल्चा वाईगूर जी की फते स्टेपिंग स्टोन पंजाबी रीडर छे विच दाड़ा स्वागत है मैं अर्शंदर पानकॉर आज तो अड़िले पाठ नंबर स्टाई लेके हाजर हां चलो चलिए नवा पाठ सिखे सदा अजदा पाठ है गुरु नानक देव जी अते बगदाद दे बहलोल शा दे प्रशन नंबर तिन ए जड़े पाठ हन ए संसिंग मस्कीन जीती कथा दे अधारत हन सबतो पहला असी पाठ विच अन वाले जड़े ओके शब्द है के उनानो सिख दे हां हरवारी सदा पहला शब्द है आसन जिसता मतलब है सेट शांत होके इन पेस उतारना गेट डाउन जवाब अंसर जवाब ले सादे को ले एक होर शब्द होंदा है प्रशन विल्ला आइडल या फ्री ताइम विल्ला समा हो सकदा विल्ला बंदा भी हो सकदा राइट जद उसी विल्ले बैठे होंदे है सम्झ नही आई इडिन्ट अड़स्टाइड सोच भी नही सकदे कांट इवन थिंक अबाउट ख्याल ना आया इडिन्ट थिंक अफ एट महावरे या कहावता जा अखान भी सिकें देहाई खोशवद इडियम्स एंड सेंग्स आदर सन्मान रिस्पेक्ट इस कुझ ही ओनली देस दस्या ही नहीं हैवन टोल्ड परचलत पॉपुलर पीर दस्तगीर नो खुदा तो पहला की सी अते खुदा किथे रंदा है दा जवाब पसांदा है उनने दो प्रशन पहला पुछे सान गुरु नानिक सेहनो होन उस दा तीसरा सवाल सी फकीर जी मेरा तीसरा सवाल है के खुदा की करदा है कुझ करदा भी है के विल्ला बेठा रंदा है पीर दस्तगीर जी इस दा जुवाब सुनन ले human आपने आसन तो हैठां उदरना पवेगा ते मेननू तो हडे तक्त ते जाना पवेगा, गुरु जी बोले पीर दस्तगीर गुरु जी दे पहले बचना तो बहुत खुश सी ओ अपने तक्त तो उठके थले आ गया, ते गुरु जी उस दे तक्त उते बैठ गए सब लोग देख रहे सन, पीर ने कुछ मिंट उडिकिया, गुरु जी कुछ ना बोले पीर जी ने फिर पुछिया, फकीर जी मेरे स्वालदा जुआब देओ, खुदा की करदा है गुरु जी ने कहा, पीर जी की तुसी देख्या, के इत्थे की होया है, तो हनु समझ नहीं आई के खुदा की करदा है फकीर जी तुसी ता कुछ बोले ही नहीं, तुसी ता दस्या ही नहीं के खुदा की करदा खुदा की करदा है, फिर मैं की समझा, पीर जी बोले, पीर जी खुदा ए सब कुछ ही करदा है तक्त उत्ते बैठ्यानू थल्ले उतार दिन्दा है, ते फकीरानू तक्त ते बठा दिन्दा है तुसी इत्थे बैठे सी, अते मैं उत्थे, जित्थे तुसी हुण खड़े हो, हुण मैं तो हडे तक ते बैठा हां, ते तुसी मेरी थादे खड़े हो पीर दस्तगीर समझ गया सी के गुरु जी सच मुछ रब्दे बंदे हन उसने गुरु नानिक देव जी दा बहुत आदर सन्मान कीता, आदर सन्मान, रिस्पेक्ट है ना उसनो गुरु जी नाल बहुत प्यार हो गया, पीर ने गुरु जी नो सतारा दिन अपने कोल रख्या, अते उना दी सेवा कीती की तो आनू समझाई के गुरु जी ने पीर दे स्वालदा जो आप दे के सानू की सुनिहा देता है सुनिहा की हुंदा है? मैसेज है ना सानू गुरु जी की दसना चौन दे हन? की मैसेज दे हन? गुरु जी कहरे सन रब सब कुछ कर सकता है जो असी सोच भी नहीं सकते, वो भी रब कर सकता है, कि में गुरु जी ने पीर नू उस दे तख्त तों ही उतार देता, अते आप बैठ के, इथे जड़े शब्द हैगा, तख्त है, इथे मिस्प्रिंट हैगा, ठीक है जी, पीर नू इस गल्दा ख्याल ना आया, कि गुरु जी की कर रहे हैं, गुरु जी दा लोकानो सिखाण दा तरीका अनोखा सी, उने अनोखा की होंदा है, तुसी पिछले पाठांच पढ़े है, अनोखा होंदा है, यूनीक, जा डिफरेंट है न, सो यूनीक तरीका सी, गुरु साहब जी दा, बहुत लॉजिकल तरीका से न, ओ करके दिखा देंदे सान, बगदाद विच गुरु नानक देव जी बारे, गुरु नानक देव जी दे बारे, वेच महावरे जा लोक कहावतां पर चलत हन, बगदाद विच है, न, सो इतना बाब्बा नानक, जी कर कोई, बहुत वड़्दीयां गल्ला करे, ता लो उसनों केंदे हान, इतना बाबा नानक, इस दा मतलब है, तु कोई बाबा नानक नहीं है, जो सब कुछ जानदा है, ना, इतना बाबा नानक, एक कुष्चन मारक पाया है, ना, इस दा मतलब के गुरु नानक साहिभी सब कुछ जानदे हान, ते असी कोछ नहीं जानदे, है न So, No. 2, आब आलक बाबानानक, इसना मतलब है, तु कोई बाबानानक नहीं, जो तेनू सब कुछ पता होवे, अना मूँ बाबानानक इसना मतलब है, मैं बाबानानक नहीं, जो मैननू सब कुछ पता होवे, हेठ लिखे शब्दानू वाखा permettों, बेशक्ण, so about without any doubts. सब्सक्राइब करते हैं तो इस शब्सक्राइब करते हैं तो प्रैक्टिस आगई है अभियास आगया है तुसी इथे वाग लिखोगे सब्सक्राइब करते हैं तो पहला ता जड़े गुरु नानक साहिब जी दे सबंद वेच बहलोल जी दे नाल उना दे कॉशन उना दे प्रशन ते गुरु साहिब जी जवाब बड़े युनीक जवाब उमीद है तो आनू सारे आनू बहुत पसाद आए होनगे क्योंके जदो उसी बच्चे भी हुनने हैं जाद उसी वड़े भी हुनने हैं तो साड़े मान विच कई तरह दे स्वाल खड़े हुन दे हैं कि क्यों सी पाठ करिये क्यों सी रब नू याद करिये हैं बड़ी अगलन साड़े मान चौन दिया है ते जिसरा गुरु साहिब जी ने बड़े प्यारे तरीके नाल बड़े उनीक तरीके नाल इनादे जवाब दिते हैं, तो सानु लगदा है कि कुछ ना कुछ, किदरे ना किदरे, कोई प्राइम जड़ी पॉवर है, प्रमात्मा है, ओ है, जो होका रहा है, ठीक है, सानु पा में देस्दा नहीं, पर असी, गुरु क्या कि जरे जरे विच, हर किसे विच दुसी राबनों देखो, तो सानु चंगे बढ़ना चाहिए, चंगियां दलना करने चाहिए, किसे दा दिल नहीं दुखाओना चाहिए, जी असी है, मनिये कि प्रमात्मा सब दे विच है, तो असी सब नो बड़े प्यार, सतकार दे न करऊंते है, सब दे नाल, तो नहीं दी चंगा भी हीएविर, रखांगे अपना चंगा असी इन दी वर। करांगे, नहीं कि किसी दुखावाने, कि लोड़ पहंते है, कि सेरी मदद करांगे, तो ए असी गढला जड एो है, सिख दे हा, जे ऑसी गुरू नान एक पहला भी तुसी पाठ कर देओ, तुसी बडिया अगला सुन्दे होगे, सिखते होगे, ता असी उना चीजानों अपने जिंदगी देविच वर्त देया जदों, असी गुरु सहब जी दे, कहे अनुसार, चलन दी कोशिश कर दे हाँ. सो होनसी चल दे, सोंवार कर दा काम, हेठा लिखे प्रशना दे ठीक जवाब लिखो, पीर तीसरा स्वाल की सी, एस पाठ दे विच दीसरा स्वाल पीर जी ने पुछिया सी, ठीक है, के ओ तुसी देखना, सो उदा पाठ सुनके पढ़के ए प्रशना दे उतर लिखने, Kurnanak Dev Ji ने पीर नू आसन तो उतारके की सुनेहा दिटा, ठीक है, आसन असी गालकीती सी सीट, तक्त जिस्तरा थ्रोन होंदा है हना, तो जियराजी, महराजी है गया, उ तक्त से बैखते है, तो पीर जीए अपनी सीट तें सी, आसन तें बैखते हैं, ठीक है, तो उनha नी त तो उतार के की सुनेहा दिता, की मैसेज दिता, कुरुणानिक देवजी दा सखान दा तरीका अनोखा के मैसी, ठीक है, so ओ तुसी लिखो गए थे, मंगलवार करदा का महेठा लिखे, शब्दां दे मतलब लिखो, शब्द, आसन, शांत होके, उतरना, जवाब, विल्ला, समझ नहीं आई, सोच भी नहीं सकदे, ख्याल ना आया, आदर, सन्मान, एहो, ए सब वाहिगरू, ए कुझ ही, दस्या ही नहीं, परचलत, ठीक है, सो कदे-कदे बोल दे, मिन उगलती लाग जा दिया, मुआफ करना बच्चो, बुद्वार करदा का म, हिठान लिखे वाकान दे हिससे आपस विच जोड़ो, इतना बाबा नानक दा मतलब की है, ठीक है, तुसी आपा इथे पढ़िया सी, तुसी अधर दुवारा पढ़ना ते फिर देखना, ठीक, जेतना याद होएगा ते तुसी पहला ट्राइ करना जोड़न दी, ठीक है, उस एक रब तो पहला कुछ भी नहीं, तक तुते बैठया नू थल्ले उतार दिन दा है, कौन, गुरुजी दा लोका नू से खांदा तरीका अनोखा सी, तुसी एदा आं नहीं सन, ओ करके दिखा दिन दे सन, देन दे सन, या फिर ते फकीरा नू तक्त ते बठा दिन दा है, कौन, तु कोई बाबा नानक नहीं है, जो सब को जानदा है, रब ही सब दी शुरू आत है, जड़ा नंबर दी सिगा, तु इनन दे विच्छ तुसी दौा वाका नू ज पूरा कंप्लीट हिस अबना होगे, फिर टाइमर शिरू करो, ए साखी पड़ो, किनने मेंट लगे, जा ए साखी सोनी लिखत विच कापी करके लिखो, किनने मेंट लगे, तो आनू लिखन नू किनना टाइम लगया है, लिखन वाली अक्टिविटी पहला सी बाकी कर देया, आंसर कर देयों क्वेश्चन से, तो ए वाली जड़ी है किया साखी, एनू तुसी लिखन विच किनना समा लगया, तो आनू पढ़न विच किनना समा लगया, ठीक है, सो तुसी ये नोट करना जी, सो साधा पाठ अज इत्थे ही खत्म होंदा है, ते होन असी अगले पाठ दाल, फिर मिलांगे, साधी किताब तकरीबन अखीरते आ गई है हन, ते होन तक तो अधिरवानगी भी पढ़न दी बहुत वधिया हो गई होवेगी, तुसी शुद पढ़ सक रहे होगे, ते तुसी वधिया ते जल्दी पढ़ रहे होगे हन, तुसी प्राउड फिल कर सक दे अपने आपते, कि तुसी अनी मेनत किती ते तुसी अथो तक पांचे, तो असी बहुत खुशा दर देले, पढ़ देरो, सिख देरो, ते फिर सकान ले अगे ओना, ठीक है जी, वाइगुर जी का खालसा, वाइगुर जी की फदे,